नमिश्कर दोस्तों आप देखने की के निस ब्रेक अप के बाद टूटी नेहा ककर ने लिखी दिल की बात कहा कि मैंने अपना सब कुछ को दिया इस बॉलिवुड की दुनिया में कब किसका दिल टूट जाए किसी को पता नहीं यहाँ पर आए दिन दिल रोडते हैं तो कई दिल टूटते भी हैं बॉलिवुड में कए कालाकारों के ब्रेक अप की खबरे आती हैं तो उनकी फैंस की दिल टूट जाते हैं ऐसा ही आच्छल सिंगर नेहा ककर की ब्रेक अप की खबरे सोसल मीडिया में चाही हुई है तो चली जानते हैं की ब्रेक अप के बाद नेहा ककर ने क्या कहा बॉलिवुड सिंगर नेहा ककर पिछले कुछ महीने से अपने अफैर को लेकर मीडिया में सुर्खे में बनी हुई है उनका अफैर हिमान स्कॉली के साथ था इसका खुलासा उन्होंने एक टीवी शो के दोरान खुद किया था लेकिन इन दिनों उनकी ब्रेक अप की खबरे चल रही है ब्रेक अप के बाद नेहा ककर का दिल तोट चुका है दिल तोटने के बाद नेहा हाली मी कुछ इस तरह बेकापू हो गया है कि उन्होंने अपने दिल की बात लिख डाली नेहा ककर के लव स्टोरी किसी फिल्म से कम नहीं थी दोनोंने एक दूसरे को सोसल मीडिया पर अनफॉलो किया था खबरों की माने तों दोनोंने सोसल मीडिया पर एक दूसरे को अनफॉलो कर दिया इसका पता तो दोनों के इंस्टाग्राम पर अकाउंट देखने के बाद पता चलता है बात यहीं नहीं था मिल निहा नहीं मानुश के सभी पोस्ट को भी डिलेट कर दिये निहा का दिल टूपने के बाद निहा ने निहा एक भावुक पोस्ट भी दिया मुझे नहीं पता था इस दुनिया में इतने बुरे लोग भी होते हैं खेर सब कुछ गवा के होस में अब आ गई हूँ तो क्या किया पता नहीं था कि दुनिया में इतने बुरे लोग भी होते हैं कि मेरे साथ इतना बुरा भी होगा मैं अपना सब कुछ दे दिया और मुझे बदले में क्या मिला निया ककड ने एक के बाद इस इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया और फिर अपने दिल की बात कही इस पोस्ट में निया ककड का दर्द जलकर कर सामने आ गया देखिए निया ककड के पोस्ट अगर आप निया ककड के फैन है तो प्लिस हमारे वीडियो को लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और हमारी चैनल को सिस्क्राइब करना ना भूले धन्यवाद